जय माता दी दोस्तों, आप सभी का स्वागत है हमारे YouTube चैनल में। दोस्तों 19 फरवरी को गुरु बृहस्पति, जो कि कुंभ राशि में विराजमान हैं, वो अस्त होने वाले हैं। जब भी कोई ग्रह सूर्य के निकट एक विशेष दूरी पर निकट आ जाता है तो वो प्रभावहीन हो जाता है। यानी ये जो दूरी होती है, ये होती है लगभग दस अंश पर। तो इस दूरी पर जब भी कोई ग्रह आता है, चाहे वो शनि हो, चाहे वो बुध हो, चाहे वो शुक्र हो, और अब गुरु जो हैं वो 19 फरवरी को 10 अंश पर आ चुके हैं। तो कुंभ राशि में शनि गुरु बैठे हुए हैं और अब सूर्य के इस प्रभाव के कारण गुरु अस्त हो जाएँगे, प्रभावहीन हो जाएँगे। अस्त होने का मतलब होता होता है कि प्रभावहीन हो जाना। उदाहरण के तौर पर जब मंगल ग्रह सूर्य के साथ युति करता है तो ऐसी स्थिति में जब भी सूर्य के साथ मंगल होगा तो बहुत सी समस्याएँ देखने को मिल जाती हैं, क्योंकि ये बहुत भारी पड़ जाता है जो सूर्य है। तो अब ये जो अस्त होना है 20 मार्च तक गुरु बृहस्पति आपकी लगन में अस्त रहेंगे, उसके बाद अपनी जो नॉर्मल स्थिति है उसमें आएँगे। तो अब किस तरह के प्रभाव देखने को मिलेंगे? क्योंकि जब नवग्रहों में जब सारे ग्रह काम कर रहे हैं और ऐसे में कुछ ग्रह जब अस्त हो गए तो उनके अब प्रभाव कम हो गया। अब जब प्रभाव कम हो गया, प्रभावहीन वो हो गए, तो उनका जो प्रभाव है वो भी खत्म हो जाएगा, जो वो आपको फल दे रहे हैं वो भी खत्म हो जाएगा। जैसे कि शनि भी अस्त थे, लेकिन 21 फरवरी को शनि उदय हो जाएँगे, अब गुरु अस्त हो जाएँगे। तो इस तरह से अब ये जो समय होगा, लगभग एक महीने का समय आपके लिए कैसा रहेगा, ये जानने के लिए वीडियो को लास्ट तक जरूर देखें। चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब भी कर लें और जुड़ जाएँ चैनल के साथ। यहाँ आपको समय समय पर सभी जानकारियाँ मिलती रहेंगी। तो गुरु बृहस्पति जो हैं वो ज्योतिष शास्त्र में देखें तो शुभ कार्यक्रमों के लिए बड़े उत्तम माने जाते हैं, संतान के लिए, भाग्य बनाने के लिए, ज्ञान के कारक हैं गुरु बृहस्पति। जिस भी जातक का गुरु मजबूत होता है उसमें बहुत ही अच्छे गुण पाए जाते हैं और साथ ही वो आर्थिक रूप से भी समृद्ध होता है। और अगर गुरु कमजोर होना तो ऐसे लोगों में अच्छे गुणों की बहुत कमी देखी जा सकती है और उनका भाग्य उनका कभी साथ नहीं देता है, बहुत सी बाधाओं का सामना करना पड़ता है। तो कुम्भ राशि में विराजमान है ये, अब शक्तिहीन हो जाएँगे कुम्भ राशि में ही, जहाँ सूर्य बैठे हुए हैं और साथ में बुध भी बैठे हुए हैं, बुधादित्य योग भी है। तो आपके लगन में यहाँ इनका जो गुरु है इनका बैठना और आपके लगन में अस्त होना एक महीने के लिए ये कैसे प्रभाव देगा? तो ये आपके दूसरे भाव के स्वामी हैं, जो कि धन का भाव होता है। साथ में आपके ग्यारहवें भाव के स्वामी भी हैं, ये लाभ का भाव होता है। और लगन में बैठे हुए हैं, यानी कि प्रथम भाव में, जो कि आपके व्यक्तित्व को दिखाता है, व्यक्तित्व को दर्शाता है। तो कुछ तो अच्छी चीजें होंगी और कुछ जो है वो अचानक से ऐसे कुछ बदलाव लाइफ में आ सकते हैं जो आपको देखने होंगे। कई अच्छे भी बदलाव होंगे और कुछ तो सावधानियाँ भी काफी रखनी होंगी।
तो अगर आप अपना खुद का बिज़नेस करते हैं, अपना खुद का व्यवसाय आप करते हैं, तो ऐसी स्थिति में आपको छोटी मोटी कुछ रुकावटें आ सकती हैं, छोटी मोटी कुछ बाधाएँ आ सकती हैं जिनका सामना आपको करना पड़ सकता है। लेकिन क्योंकि शनि की राशि है ये और काफी एक ऐसी राशि मानी जाती है जो बाधाओं को पार करके ही अपना फ्यूचर बनाती है, तो इसलिए ऐसी बाधाएँ आपको ज्यादा परेशान नहीं करेंगी, क्योंकि आपको आदत है बाधाओं को पार करने की, रुकावटों को पार करने की। तो उसी ऐसी ही स्थितियों में अपने बल का परिचय देना है आपको, अपनी बुद्धि का परिचय देना है, हर स्थिति से बाहर निकलना है ताकि आप अपेक्षित लाभ प्राप्त कर सकें। और किसी भी तरह की चिंता करने का कोई बात नहीं है, चिंता बिल्कुल भी ना करें। रुकावटें आती हैं तो बड़ी धैर्य के साथ उनका सामना करें तो स्थितियाँ आपके पक्ष में हो जाएँगी। अब यहाँ व्यक्तिगत जीवन की अगर बात करें तो व्यक्तिगत जीवन आपका ठीक ठाक रहेगा, अच्छा रहेगा व्यक्तिगत जीवन। प्रेम जीवन भी आपका इस दौरान अच्छा चलेगा, स्थितियाँ जो हैं वो ठीक ठाक रहेंगी। आप पेशेवर जीवन की अगर बात करें, आपके कार्यक्षेत्र की अगर बात करें तो देखिए, अगर आपने अपने काम काज से ऐसी उम्मीद लगाई है कि भाई आपका काम बहुत अच्छा चलेगा, बहुत बढ़िया चलेगा, तो निश्चित है आप अपनी उम्मीदों पे खरा उतरेंगे, ये उम्मीदें आपकी पूरी होंगी। और कुछ लोगों को तो अपनी नौकरी में बदलाव भी देखने को मिलेंगे, बदलाव हो सकते हैं, आपके काम को एक पहचान मिल सकती है। बहुत ही उत्तम समय ये रहेगा। और आपकी बहुत, अगर आप काफी दिनों से बड़े इस चीज को लेकर परेशान थे कि स्थानांतरण हो जाए आपका, कहीं ट्रांसफर हो जाए, तो ये खुशी तो आपको पक्का एक महीने के इस दौरान मिलने वाली है, एक महीने के दौरान आपको मिलने वाली है। अब यहाँ गुरु का अस्त हो जाना, गुरु का प्रभावहीन हो जाना कुछ चीजों में परेशानी भी देगा, लेकिन क्योंकि यहाँ सूर्य बैठे हैं, बुध बैठे हैं, बुधादित्य योग बना हुआ है, तो ये चीजों को संभालने का काम करेंगे, ये चीजों को संभालेंगे कि आपकी जो स्थितियाँ हैं वो अच्छे से रहें। नौकरी, जो सरकारी नौकरी करते हैं, सरकारी जॉब से जुड़े हुए हैं, उनके लिए एक महीना अच्छा रहेगा, बहुत उत्तम रहेगा। आप अपने जो ऑफिस है आपका, वहाँ आप अपने रुतबे को बढ़ता हुआ देखेंगे, आप अपना एक अलग ही रुतबा बना पाएँगे। और जिन लोगों ने अभी जॉब अपनी ली है उनके लिए तो बहुत ही उत्तम ये समय रहने वाला है। इसके अलावा आप अपने पिता के साथ थोड़ा प्रेम से पेश आना होगा आपको। पिता के साथ प्रेम से पेश आए, उनकी बातों को सुने, उनकी बातों को समझें, ये आपके लिए बहुत उत्तम रहेगा, क्योंकि उनकी बात माननी, उनकी बातों पर अमल करना आपके लिए शुभ रिजल्ट देने वाला होगा। फिजूल खर्ची का भी योग बन रहा है, फिजूल खर्ची भी हो सकती है, तो फिजूल खर्ची में आपको थोड़ा संयम बरतना होगा और खर्चों में वृद्धि को विराम लगाना होगा। धन की बचत करना आपके लिए ज़्यादा ज़रूरी रहना चाहिए, जो आपको ज़रूर करना है। तो ये कुछ चीज़ें हैं जहां आपको ध्यान रखना है।
बाकी इक्कीस फरवरी को शनि भी उदय हो जाएँगे और शनि के उदय होने से जो स्थितियाँ हैं वो एक बार फिर से जो हायर एजुकेशन से जुड़े बच्चे हैं उनके लिए बहुत उत्तम समय की शुरुआत होने वाली है। कॉलेज में जो भी बच्चे हैं उनके लिए बहुत अच्छा समय होने वाला है। आपको एक तो ज़्यादा कुछ सीखने का मौका मिलेगा, अपने जो आपके आसपास के लोग हैं उनमें काफ़ी प्रभावशाली व्यक्तित्व आप अपना लेकर आएँगे तो काफ़ी अच्छा रहेगा। नई अपॉर्चुनिटी भी आपको मिल सकती है इस दौरान, एक महीने के दौरान में ऐसी अपॉर्चुनिटी कि अगर आपका फाइनल ईयर है तो आपका सिलेक्शन हो जाए, ऐसी अपॉर्चुनिटी भी हो, मिल सकती है, प्लेसमेंट आपका हो जाए। तो स्टूडेंट्स के लिए तो देखिए पूरा एक महीना बहुत ही अच्छा रहने वाला है, बहुत ही उत्तम रहने वाला है। आ, बस छोटी छोटी जो परेशानी है वो व्यवसाय वालों को आ सकती हैं, लेकिन ऐसा नहीं कि परेशानियां आएँगी ही आएँगी, आती हैं तो आपको थोड़ा सावधानी रखनी है और धैर्य के साथ काम करना है तो सारी चीजें ठीक हो जाएँगी। प्रेम जीवन ठीक रहेगा। दाम्पत्य जीवन की बात करें तो दाम्पत्य जीवन भी आपका इस दौरान अच्छा रहने वाला है। एक दूसरे के साथ अच्छा समय बीतेगा, एक दूसरे की आप काफी मदद करने वाले होंगे या कहें तो भावनाओं की कदर करने वाले होंगे, जो एक लाइफ पार्टनर के साथ सबसे अच्छी चीज होती है। बाकी आप कुछ उपाय जरूर करें, उपाय बहुत हितकर साबित होंगे आपके लिए। उपाय के लिए आप गुरुवार के दिन भगवान बृहस्पति को पीले रंग के पुष्प अर्पित करें या भगवान विष्णु को पीले रंग के पुष्प अर्पित करेंगे तो आपके लिए अच्छा समय रहेगा। और हाँ, एक चीज और थी कि इस दौरान जो स्वास्थ्य संबंधी परेशानियाँ हैं थोड़ी बहुत वो देखने को मिल सकती हैं, तो जब भी कोई परेशानी होती है तो समय पर आपको अपने डॉक्टर से सलाह मशवरा जरूर करना है। तो दोस्तों, और अधिक ऐसी जानकारियों के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर लें, वीडियो को लाइक और शेयर करना ना भूलें।